नमस्कार प्यारे बच्चों, कल हमने आपको Digital marketing के बारे में बहुत कुछ बताया था। आशा करता हूं कि आपको digital marketing के बारे में बहुत कुछ समझ में आया होगा। अदिति, क्या तुम बता सकती हो digital marketing क्या है?
जी सर। सर यदि हम मार्केट स्टैट्स की ओर नज़र डालें तो लगभग 80% शॉपर्स किसी की प्रोडक्ट को खरीदने से पहले या सर्विस लेने से पहले ऑनलाइन रिसर्च करते हैं। सर, ऐसे में किसी भी कंपनी या बिजनेस के लिए digital marketing महत्वपूर्ण हो जाती है। Digital marketing नए ग्राहकों तक पहुंचने का सरल माध्यम है। यह विपणन गतिविधियों को पूरा करता है। इसे ऑनलाइन मार्केटिंग भी कहा जा सकता है। कम समय में अधिक लोगों तक पहुंचकर विपणन करना digital marketing है। जनता अपनी सुविधा के अनुसार इंटरनेट के जरिए अपना मनपसंद व आवश्यक सामान आसानी से प्राप्त कर सकती है। अब बाजार जाने से लोग बचते हैं। ऐसे में digital marketing बिजनेस को अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज लोगों तक पहुंचाने में मदद करती है। Digital marketing की मांग वर्तमान समय में बहुत प्रबल रूप में देखने को मिल रही है। व्यापारी जो अपना सामान बना रहा है, वो आसानी से ग्राहक तक पहुंचा रहा है। इससे डिजिटल व्यापार को बढ़ावा मिल रहा है। इंटरनेट पर ही हम अलग अलग वेबसाइट के द्वारा digital marketing कर सकते हैं। उपभोक्ता व व्यापारी के बीच अच्छे से अच्छा तालमेल बना रहे, इसी सामंजस्य को digital marketing द्वारा पूरा किया जा सकता है। सर, मुझे तो ऐसा देखकर लगता है कि आज के युग में digital marketing लोगों की जरूरत बन चुका है।
वेरी गुड अदिति, आपने बहुत अच्छा बताया digital marketing के बारे में।